तो एक तरफ अमेठी में हाई वोल्टेज ड्रामा चल रहा है और इस हाई वोल्टेज स्तिती को और जादा गर्माने के लिए आपको बता दें सुनिया गांधी भी अमेठी पहुंच रही है वो आज रैली को संबोधित करेंगी जी हाँ बेटे के लिए मा अब रण में हैं कॉंग्रेस सद्यक सुनिया गांधी आज मेठी पहुंच रही है सुनिया आज मेठी में चुनाव परचार करेंगी कॉंग्रेस के गड़ मेठी से राहूल गांधी चुनाव मैदान में है और राहूल को चुनाती मिल रही है कुमार विश्वास और स्मृती इरानी से इस पीच आपको मता दे कि लोगसभा चुनाओं की तारीफों का जो एलान हुआ है उसके बाद से ही राहूल और सोनिया पूरे रेश में चुनाप चार में जुटे हैं अलकि इन दोनों का एक मंच पर देखे हुए एक साथ वहाँ समय हो गया है तो यह अवसर होगा एक बार फिर से खास तोर पर कॉंग्रेस कारे करता हूं कि रिए जब वो रैली के दौरान मा और बेटे को साथ साथ देखेंगे दो तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं बेटे के साथ मा का हाथ जब आपको बता दे कि सोनिया गांधी ने नामांकन रायबरेली से किया था तो ज़ौरान उनके सार्थी बने थे राहूल गांधी और उसके बाद जब राहूल का नॉमिनेशन हुआ था तब भी वो उनके नामांकन में सोनिया गांधी नजर आती है तो पूरा का पूरा गांधी परिवार है वो अपनी ताकत इन चुनावों में खास कर अगर इन दो सीटों की बात करें रायबरेली और अमिठी में दिखाई पड रही है अशोक दिवारी संबाददाता हमारे साथ जुड़े हैं अशोक बहुत समय हो गया है किसी रैली में एक मंच पर मा बेटे साथ साथ दिखाई पड़े आज एक बार फिर से वही मौका होगा और साथी साथ कल जब मद्रप्रदेश में सोनिया गांधी ने रैली की थी तो अशोक फिलाल हम लगातार तस्वीरे दिखा रहे हैं अपने दर्शकों को कि आज अशोक आपके पास मैं आऊंगी शायद आपका फोन कट गया है लेकिन इस बीच एक बार फिर से इन तस्वीरों को गर से देखिए मेठी में सोनिया गांधी की आज जैली है तक्रीबन बार अशोक बहन का साथ मिला था रोडशो के दौरान बारा तारीक की तस्वीरे दिखा रहे हैं और मा के सार्थी बने थे जब Rाईबरेली सीट के लिए नामांकन प्रक्रिया में शामिल हो रहे थे होने के लिए जा रही थी Rाईबरेली नामांकन के लिए तब ड्राइवर बने थे राहूल गांधी अपने मा के लिए और इस वीच आप